दोस्तों, नमस्ते। मैं जानती हूँ कि आप सबको कहानी सुनना बहुत पसंद है, है ना? और मैं ये भी जानती हूँ कि कभी आप पापा से, कभी मम्मी से, कभी दादाजी से, कभी नाना जी से, कभी दादी जी से, कभी नानी जी से, सबसे कहानी सुनते हैं, है ना? पर आज हम कहानी सुनेंगे भैया जी से। पर हमारे भैया जी हैं बड़े निराले। कभी कहते हैं कहानी मैं शुरू करूँगा, पूरी तुम करो। और कभी कहते हैं आओ साथ साथ मिलकर कहानी पूरी करें।
कहानी आधी अधूरी।
भैया देखो आज मैंने कितनी सुंदर चिड़िया बनाई।
अरे अरे वाह वाह नोनू क्या बात है बहुत ही सुंदर है। <laughs> अरे ये चिड़िया तो देखो वो सामने जो पेड़ है ना उस पेड़ के ऊपर जो चिड़िया बैठी है बिल्कुल उसकी तरह है, है या नहीं?
हाँ लेकिन वो चिड़िया बैठी किस पे है?
वो बेटा वो एक डाल पर बैठी है और डाल पर क्या है?
डाल पे दिखाई नहीं दे रहा कुछ साफ़।
देखो इधर आओ इधर आओ मेरे पास।
हाँ।
डाल पे वो रहा घोंसला।
अच्छा।
और देखो घोंसले के अंदर क्या है बताओ?
घोंसले के अंदर छोटे छोटे दाने हैं।
दाने या बच्चे? <laughs> अच्छा ये बताओ नोनू आज तुम क्या चाहते हो? आज खेला जाए कल की तरह या फिर कोई नई कहानी सुनी जाए? हुँ?
आ, मैं चाहता हूँ आज आप कहानी सुनाओ मुझे।
कहानी सुनोगे?
हाँ।
आज हम कहानी सुनेंगे ठीक है?
हम्म।
मैं तुम्हें कहानी सुनाऊँगा। लेकिन कहानी ज़ाहिर है चिड़िया के ऊपर होगी लेकिन हाँ शर्त यह है कि कहानी को आपको मेरे साथ पूरा करना होगा यानी उसे आगे बढ़ाना होगा।
लेकिन किस चीज़ पे?
तो सुने तो एक बार क्या हुआ एक चिड़िया थी हुँ? उसके तीन बच्चे थे।
और बच्चों का नाम क्या था?
बच्चों के नाम थे टिंकू मिंकू और मिन्नी। क्या नाम थे?
टिंकू मिंकू और मिन्नी।
शाबाश। दो भाई थे एक उनकी बहन थी।
जैसे मेरी तरह।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा तो हुआ क्या? चिड़िया ने एक बार ये कहा कि चलो बच्चों आज हम कहीं घूमने चलते हैं। बच्चे बड़े खुश हुए। जब तुम कहीं जाते हो अपनी मम्मी या पापा के साथ तो खुश होते हो ना?
हाँ।
तो बच्चे बड़े खुश हुए कि हाँ आज मम्मी घुमाने ले जाएँगी।
और आप भी को खुश होते हो।
बिल्कुल सही कहा तुमने नोनू। तो नोनू क्या हुआ कि उनकी मम्मी उन्हें घुमाने ले गई हम्म?
हम्म।
और जब वो उन्हें घुमाने ले गई और बच्चे पीछे पीछे उनके साथ उड़े चले जा रहे थे, वाह क्या ठंडी ठंडी हवा थी।
लेकिन बच्चे तो छोटे थे।
हाँ बच्चे छोटे थे लेकिन माँ उनके साथ थी, है ना? और उड़ते उड़ते माँ दिखाती जा रही थी, देखो बच्चों वो हमारा घर था, है ना, और अब हम नदी के उस पार जा रहे हैं। तो मैं तुम्हें बता रही हूँ कि ये निशानी याद रखना, ठीक है? नदी के उस पार जा रहे हैं और उसके बाद हम नदी के पार पहुंच गए। फिर क्या हुआ बताओ?
फिर वो बच्चे खो गए।
खो गए। हाँ खो भी गए, लेकिन खोने से पहले उनको जब वो जा रहे थे तो सबको रास्ता बताया। पेड़ था नदी के किनारे, फिर हमने नदी पार की, उसके बाद और जंगल आया, जंगल के बाद हमने पहाड़ पार किया।
फिर वो पेड़ के ऊपर चढ़े।
हाँ पेड़ों से होते हुए, पहाड़ों से होते हुए फिर वो एक जगह पे पहुंच गए। बड़ी अच्छी जगह, हरियाली हरियाली थी, खूब फूल खिले हुए थे वहां पर, है ना? और फिर उसके बाद माँ ने कहा, देखो।
आ, मैं दाने इकट्ठा करके लाती हूँ, तुम यहीं रुको।
शाबाश, बहुत खूब भाई, तुम तो बहुत होशियार हो गए। अच्छा फिर क्या हुआ, माँ उनके लिए भोजन की तलाश में चली गई और बच्चों को एक जगह पर बिठा दिया, ठीक है?
अब बच्चे को तो खेलने का मन करा, अब वो बच्चे उड़ गए।
हाँ बिल्कुल सही कहा भाई, कमाल है, जो मैं कहने वाला होता हूं तुम पहले जान जाते हो। <laughs> शाबाश शाबाश। अच्छा तो
अब बच्चे घूमते घूमते कहीं अनजान जगह में पहुंच गए
हाँ बिल्कुल सही। और जब उसकी माँ थोड़ी देर बाद आई तो आके क्या देखती है पता है? कि हाँ क्या बात है।
कि बच्चे वहां नहीं है।
कहीं जाते हो और जाने के बाद कहीं खो जाते हो तो आपकी माँ परेशान होती कि नहीं होती?
क्या होती है।
होती है ना? तो ठीक उसी तरह चिड़िया ने भी बच्चों को नहीं देखा तो बहुत परेशान हुई। वो चिल्लाने लगी, अरे अरे मेरा टिंकू मिंकू, अरे मिन्नी, अरे कहाँ चले गए, कहाँ चले गए तुम लोग, कहाँ चले गए मेरे बच्चे, कहाँ चले गए? बहुत रोने लगी, बहुत रोने लगी।
और आखिर में उसके बच्चे खो गए।
हाँ बेटा, बच्चे तो खो गए थे, लेकिन लेकिन क्या हुआ जानते हो? चिड़िया ने सोचा कि हो ना हो कहीं मेरे बच्चे दोबारा घर तो नहीं पहुंच गए। तो वो थक के दुखी होकर उड़ अपने घर पहुंच गई, लेकिन वहां वहां पे घोंसला खाली था।
घर पहुंची। लेकिन जब बच्चे जान जगह में थे तो उनमें से एक बच्चा होशियार था
अरे वाह क्या बात है, बिल्कुल सही कहा तुमने।
उसका नाम था टिंकू।
हाँ तो टिंकू ने क्या किया, यहां दूसरी तरफ टिंकू जो था अपने भाई बहन के साथ जब खेल रहा था, तो जब वो वापस आया तो देखा माँ है ही नहीं।
नहीं तो उसे खेलते खेलते याद आया,
हाँ कि हमारी माँ कहाँ चली गई। जब माँ जो थी उसने माँ उनको, उनको नहीं मिली तो उन्होंने सोचा अब क्या करें, अब हम घर कैसे जाएंगे, हम तो बहुत अकेले रह जाएंगे, हमें कोई नहीं।
लेकिन टिंकू को बात याद आ गई,
हाँ टिंकू ने कहा तुम घबराओ मत, तुम घबराओ मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ।
मैं हूं ना।
हम्म तो उसने क्या किया, उसने कहा, आओ मेरे साथ, धीरे धीरे।
लेकिन टिंकू भी रास्ता भटक गया पहाड़ों को देखकर।
तो उसके बाद क्या हुआ? टिंकू ने यह कहा, तुम घबराओ मत, मैं हूँ ना तुम्हारा भाई।
अब टिंकू उड़ के गया।
हाँ बिल्कुल।
टिंकू ने नदी पार की। अब पहाड़ में वो खो गया
पहाड़ में खो गया, लेकिन उसके बाद उसको रास्ता याद आ गया, क्योंकि पहाड़ की चोटी उसे दिखाई दे गई।
और बीच में रास्ता।
हाँ और वो अपने भाई बहनों के साथ उड़ता उड़ता, मस्ती से उड़ता उड़ता नदी के पास पहुँच गया।
लेकिन एक को चोट लग गई उसमें से।
ओ हाँ चोट तो लग गई, लेकिन उसने कहा, कोई बात नहीं मिन्नी, घबराओ मत, मैं घर जाकर इस पर पट्टी बाँध दूँगा, ठीक है?
अब दोनों भाई मिन्नी को उठा के ले जा रहे।
हाँ <laughs> बिल्कुल सही। तो दोनों भाइयों ने अब मिंकी को पकड़ा और पकड़ के आराम से उड़ते उड़ते
अब बड़ी चिड़िया घोंसले में से उड़ गई।
हाँ बड़ी चिड़िया उड़ गई, लेकिन उड़ने के बाद वो अपने बच्चे ढूँढने चली गई और धीरे धीरे नदी पार करके वो हाँ जैसी नदी पार की और पेड़ आया तो चिड़िया ने देखा, अरे मेरे बच्चे तो वो आ रहे हैं।
रास्ते में वो बच्चे मिल गए
वो फटाफट दौड़ी दौड़ी आई और जैसी बच्चे आके घोंसले पर बैठे, उनकी माँ आई और उन्हें अपने गले लगा लिया।
और दाना खिलाया।
हाँ खूब प्यार से दाना खिलाया। अब ये बताओ कि आपको इस कहानी से क्या सीख मिली?
सीख सीख मिली कि हमारे माता पिता जहाँ हमें छोड़ के जाए वहीं हमें रुकना चाहिए, वहाँ पे उड़ के नहीं जाना चाहिए।
बिल्कुल, उड़ के मतलब पक्षी तो उड़ के जाते हैं ना, यानी हमें कहीं भी नहीं दौड़ना चाहिए, कहीं भी इधर नहीं जाना चाहिए।
हम्म
क्यों? क्योंकि एक्सीडेंट हो सकता है है ना? हमें चोट लग सकती है, हमें कोई उठा के हाँ कोई उठा के ले जा सकता है, गुम हो सकते हैं।
और गुम हो सकते हैं।
तो इसलिए पिता के साथ रहना चाहिए और उनका कहना मानना चाहिए। और दूसरी बात, जिस तरह से टिंकू ने समझदारी से काम लिया, उसी तरह से हमें हर मुश्किल का सामना
करना चाहिए।
हाँ बिल्कुल सही, शाबाश शाबाश। <laughs> नोनू, कमाल कर दिया। आज तो तुमने बहुत अच्छी कहानी बनाई और इसी खुशी में मैं तुम्हें केला खिलाता हूँ। लो।
और एक केला मेरी तरफ़ से।
अरे वाह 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 वाह। हम्म, हम्म, केले खाओ और बड़े हो जाओ। हम्म।
चॉकलेट खाने से तो दांत खराब होते हैं।
वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोनों, शाबाश।
<laughs> कहानी अच्छी थी ना? मुझे तो कहानी बहुत अच्छी लगी। सोचती हूँ इस कहानी को कुछ नाम दूँ। क्या नाम दूँ, क्या नाम दूँ? हाँ, सियानी चिड़िया। इस कहानी को मैं नाम देती हूँ सियानी चिड़िया। आप भी सोचिए कि इस कहानी का और क्या नाम हो सकता है। सोचिए सोचिए। अगली बार एक नई कहानी लेकर आएँगे और उसका भी एक नया नाम देंगे आप और हम मिलकर।
कहानी आधी अधूरी भाग एक। अभी आप सुन रहे थे उमंग बाल पत्रिका का ये अंश। कलाकार प्रवीण शर्मा और ऐशान। ध्वनियांकन बटिलांग लिंदो। आलेख, वाचन, निर्माण, निर्देशन और ध्वनि संपादन गीतिका उनियाल।